First Byte की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स आबुलेन मेरट नमस्कार मैं हूँ समपदा और आप देख रहे हैं First Byte TV लोगडाउन में तमाम तरह की दुश्वर्या हैं लेकिन एक बड़ी परिशानी शराब उपलद ना होने की भी है तमाम लोग एक दूसरे को फोन कर पूछ रही है कि क्या थोड़ी सी पड़ी है जवाब में ना ही आता है इस बीच इतना अवश्य हुआ कि लोगडाउन से पहले जिन शराब की दुकानों वे ठेकों पर स्टोक भरा हुआ था वहाँ लोगडाउन की अवधिय में साफ हो गया है शराब गुटका वे बीडी सिगरेट की दुकानों के संचालों को ने इस दोरान मोटा मुनाफ़क कमाया है कुछ लोगों ने खुली खिड़की से तो कुछ लोगों ने पिछले रस्ते से अपने पाँ बाहर किये है लोगों का दावा है कि यदि लोगडाउन में ही शराब गुटका बीडी सिगरेट का स्टॉक चेक किया जाए तो सब कुछ साफ मिलेगा लोगडाउन को एक महा से जादा का समय हो गया है अभी यह तीन मही तक लागू रहेगा इस भी शराब की बिकरी रोग देने से सरकार को राजस्व का नुकसान हो रहा है तमाम लोगों के भी गले तर नहीं हो पा रहे है 16 अपरेल को शाशन ने शराब वेबियर का उतपादन शुरू करने के लिए कहा था इस आदेश के बाद लोगों की आस जगी थी कि जल्द ही कुछ हो जाएगा लेकिन ऐसा नहीं हो पाया ग्रह मंत्राले ने शुकरवार को आदेश का बार और कलब को भी बंद रखने के लिए कहा है यानि अब 3 माई के बाद ही शराब की बिकरी का निर्णे लिया जाएगा इसी क्रम में सरकार बीडी सिगरेट गुटका वे तमबाकू की बिकरी पर रोक लगा चुकी है यह बात और है कि इस बंदी के बावजूद इस वक्त कही पर भी स्टॉक नहीं है मेरट में ऐसा कोई ठेका अध्वबार नहीं है जहां अभी भी स्टॉक रखा है बताया जा रहा है कि लोकडाउं का फाइदा उठाते हुए ठेकेदारों ने खूब उचे दामों पर शराब बीडी गुटका तमबाकू बेचा है जिला प्रशाशन वे संबंदिद विभाग यदी चेक करें तो स्टॉक में तो शराब वे बीडी सिगरेट वे गुटका का मिलना संभव है लेकिन गोदाम और दुकानों में नहीं इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए ऐसी और भी खबरे जानने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेर तब तक मुझे इजाज़त दीजिए नमस्कार